चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी नई एक्सरसाइज। इसमें कह रहा है find each of the following products. हमें इन सब के प्रोडक्ट्स निकालने हैं। तो हम अपना फर्स्ट पार्ट लिख लेते हैं। फर्स्ट पार्ट है हमारा x plus six into x plus six. तो ये कैसे करेंगे, देखिए अगर आप देखेंगे दोनों सेम वैल्यूज़ हैं, x plus six x plus six, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं x plus six का होल स्क्वायर, राइट। अब क्योंकि सेम वैल्यूज़ थी इसलिए वो दो बार लिख सकते हैं कि यही वैल्यू दो बार रिपीट हो रही है, इसलिए पावर टू में लिख दिया। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, हमारा एक फॉर्मूला होता है a प्लस बी का होल स्क्वायर। उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, a square plus b square plus two a b, right. अब इस टाइप के क्वेश्चंस को हम ये फॉर्मूला लगा के सॉल्व करेंगे। यहाँ पे a क्या है हमारा, a है हमारा x और b है हमारा सिक्स। अब a की जगह x लिख देंगे और b की जगह सिक्स लिख देंगे इस वाली एक्सप्रेशन में, क्योंकि ये एक्सप्रेशन तो ये ऑलरेडी दे रखी है। अब हमें इसे सॉल्व करके इस एक्सप्रेशन में लाना है, तो हमें इसे किस फॉर्म में लिखना पड़ेगा, इस फॉर्म में लिखना पड़ेगा। और a की जगह हमें क्या लिखना पड़ेगा, x लिखना पड़ेगा, तो x का होल स्क्वायर। B की जगह हमें सिक्स लिखना पड़ेगा, तो सिक्स का होल स्क्वायर प्लस टू ए की जगह x और b की जगह सिक्स। तो अब इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए x का whole square means x square plus six का होल स्क्वायर का मतलब six into six, same number दो बार आपस में मल्टीप्लाई हो जाना, तो that means six into six और सिक्स सिक्स हमें पता है थर्टी सिक्स होता है, तो ये आ गया थर्टी सिक्स प्लस, क्योंकि यहाँ सबके साइन प्लस है इसलिए plus two six twelve into x is twelve x, तो ट्वेल्व एक्स। इसको हम क्या लिख सकते हैं, x square plus twelve x plus thirty six भी लिख सकते हैं। आप ये वाला आंसर लिख के आए तो भी करेक्ट है, ये वाला आंसर लिख के आए तो भी करेक्ट है answer. Let's do next part now. अब सेकेंड पार्ट है हमारा four x plus five y into four x plus five y. अब देखिए सेम वैल्यूज हैं, four x plus five y and four x plus five y, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, four x plus five y का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि दो बार रिपीट हो रही है। क्योंकि हमें पता है अगर हमारा x इंटू एक्स होता है तो सेम बेस की पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो यहाँ पे भी सेम बेस है तो इसकी पावर्स ऐड हो गई, वन वन पावर थी तो वो ऐड हो गई, तो ये हम क्या लिख सकते हैं, four x plus five y का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब हम यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा सकते हैं, जो कितना होता है A square plus B square plus two A B, ये फॉर्मूला होता है। तो अब ए की जगह क्या लिख देंगे, ए की जगह फोर एक्स और बी की जगह फाइव वाई, राइट। तो ए की जगह आ गया फोर एक्स का होल स्क्वायर प्लस बी की जगह आ गया फाइव वाई का whole square plus two into A की जगह फोर एक्स और बी की जगह फाइव वाई। अब देखिए ये कह रहा है फोर एक्स का होल स्क्वायर, फोर एक्स का होल स्क्वायर का मतलब है फोर की भी टू टाइम्स मल्टीप्लाई और एक्स की भी टू टाइम्स मल्टीप्लाई, राइट। तो ये कितना आ गया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और x into x is x square. तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम, यहाँ लिख सकते हैं सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। अब इसी तरीके से फाइव वाई का होल स्क्वायर देखिए, फाइव वाई का होल स्क्वायर, दैट मीन्स फाइव की भी दो बार मल्टीप्लाई, दो बार किस लिए मल्टीप्लाई, क्योंकि पावर टू है, अगर थ्री होती तो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाती, और y की भी दो बार मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ गया फाइव फाइव ज़ा twenty five, y into y is y square. तो हम यहाँ लिख सकते हैं plus twenty five y square, क्योंकि यहाँ पे सबके साइन प्लस हैं इसलिए प्लस ही लिखेंगे, राइट। अब देखिए प्लस यहाँ पे भी प्लस है तो प्लस लिख देंगे, यहाँ पे प्लस आ गया। अब टू फोर ज़ा कांस्टेंट की कांस्टेंट में मल्टीप्लाई, टू फोर ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, और x और y अलग अलग वेरिएबल हैं तो अलग अलग लिख दिया। आप इसका answer sixteen x square plus twenty five y square plus forty x y भी लिख सकते हैं, या sixteen x square plus forty x y plus twenty five y square भी लिख सकते हैं। कोई सा भी आंसर लिख के आइए, दोनों आंसर्स करेक्ट हैं। Let's do next part now. Third part है हमारा seven a plus nine b into seven a plus nine b. अब देखिए seven a plus nine b दो टाइम्स आ रहा है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, seven a plus nine b का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। और जब हमारा ये फॉर्मूला बन जाता है तो ये कौन सा फॉर्मूला बन जाता है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला बन जाता है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, a square plus b square plus two a b होता है। अब यहाँ पे ए होगा हमारा सेवन ए और बी होगा हमारा नाइन B. तो ए की जगह सेवन ए, अब ये इस फॉर्म में है, अब हमें इस फॉर्म को इस फॉर्म में चेंज करना होता है, तो अब हम इस फॉर्म को इस फॉर्म में चेंज कर देंगे। तो ये आ गया सेवन ए का होल स्क्वायर प्लस बी की जगह नाइन बी, तो नाइन बी का whole square plus two into seven A, A की जगह सेवन ए और बी की जगह नाइन बी, तो ये कितना आ जाएगा? देखिए सेवन ए का होल स्क्वायर का मतलब है सेवन की भी दो टाइम्स मल्टीप्लाई एंड ए की भी टू टाइम्स मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ गया सेवन सेवन ज़ा forty nine, A into A is A square, तो ये आ गया फोर्टी नाइन ए स्क्वायर। अब इसी तरीके से नाइन बी का होल स्क्वायर का मतलब क्या है, नाइन इंटू नाइन और बी का स्क्वायर मतलब बी इंटू बी, और नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन होता है और B into B is B square, तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, प्लस एट्टी वन बी स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखिए प्लस आ जाएगा, क्यों प्लस आ जाएगा, क्योंकि सबके साइन प्लस हैं। अब कांस्टेंट की कांस्टेंट में मल्टीप्लाई करेंगे, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन नाइन ज़ा is one twenty six A B, right. तो हमारा आंसर कितना आ गया, forty nine A square plus eighty one B square plus one twenty six A B is the answer. Let's do next part now. अब नेक्स्ट पार्ट है हमारा two upon three x plus four upon five y into two upon three x plus four upon five y. तो देखिए सेम वैल्यूज दो बार रिपीट हो रही हैं, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, two upon three x plus four upon five y का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। आप कैसे करेंगे, देखिए मैंने आपको बताया था जब भी इस टाइप का एक्सप्रेशन बनता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगेगा तभी। अगर आपने मेरे लास्ट के वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उनको ज़रूर देख लें, उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, या आप मेरी site W W W dot e learn maths dot in पे जाएं, सिंपली क्लास क्लिक करें, बुक क्लिक करें और ड्रॉप डाउन के थ्रू किसी भी चैप्टर की एक्सरसाइज का प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो ये क्या आ गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है। अब यहाँ पे ए की जगह हम क्या लिखेंगे, टू अपॉन थ्री एक्स, और बी की जगह हम लिखेंगे फोर अपॉन फाइव वाई। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, A square that means two upon three x का whole square plus B square, B square की जगह आएगा फाइव वाई का होल स्क्वायर और टू ए बी, टू ए की जगह टू अपॉन थ्री एक्स और बी की जगह फोर अपॉन फाइव वाई। तो ये कितना आ जाएगा, देखिए टू अपॉन थ्री एक्स का होल स्क्वायर का मतलब है two upon three into two upon three into x into x. अब देखिए ऊपर नीचे कुछ नहीं कैंसिल हो रहा है तो ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ऊपर है टू टू ज़ा फोर और नीचे है थ्री थ्री ज़ा नाइन और x into x is x square. तो यहाँ आ गया four upon nine x square plus अब फोर अपॉन फाइव वाई का होल स्क्वायर कितना आएगा, that means four upon five into four upon five, क्योंकि पावर टू है तो दो बार ही मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है तो ऊपर के ऊपर मल्टीप्लाई, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर। तो हम इसकी जगह लिख देंगे sixteen upon twenty five y square plus. अब देखिए यहाँ पे भी ऊपर नीचे कुछ नहीं कैंसिल हो रहा है तो ऊपर की ऊपर कांस्टेंट की मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन अपॉन नीचे के कांस्टेंट की मल्टीप्लाई आपस में कर देंगे, थ्री फाइव ज़ा fifteen and x into y is x y. तो हमारा आंसर कितना आ गया, four upon nine x square plus sixteen upon twenty five y square plus sixteen upon fifteen x y is the answer. Let's do next part now. अब नेक्स्ट पार्ट में कह रहा है फिफ्थ पार्ट में x square plus seven into x square plus seven. तो देखिए x square plus seven x square plus seven दो बार आ रहा है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस सेवन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब जब होल स्क्वायर लिखा जाता है, देखिए किसी भी नंबर का होल स्क्वायर होता है, ए प्लस बी की फॉर्म में होता है और उसका होल स्क्वायर होता है, तो हमारा कौन सा फॉर्मूला लगता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जो कितना होता है a square plus b square plus two a b होता है। अब यहाँ पे ए कितना आ गया, ए की जगह हम एक्स स्क्वायर लिखेंगे और बी की जगह हम सेवन लिखेंगे, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, ए की जगह हमने एक्स स्क्वायर लिखा तो एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, बी की जगह हमने सेवन लिखा तो सेवन का whole square plus two into a की जगह एक्स स्क्वायर और बी की जगह सेवन, तो ये कितना आ गया, देखिए एक्स स्क्वायर का स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर का मतलब है जो अंदर वाली वैल्यू होती है उसका स्क्वायर करना, मतलब x square into x square करना। तो ये कितना आ जाएगा, जब भी मल्टीप्लिकेशन में बेस सेम होते हैं तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो टू प्लस टू फोर हो गया, तो हमने यहाँ लिख दिया एक्स की पावर फोर। अब इसी तरीके से सेवन का होल स्क्वायर का मतलब है सेवन इंटू सेवन, तो सेवन सेवन ज़ा क्या होता है फोर्टी नाइन, तो यहाँ पे लिख दिया प्लस का फोर्टी नाइन प्लस। अब देखिए कांस्टेंट की कांस्टेंट में मल्टीप्लाई, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और एक्स स्क्वायर, तो हमारा आंसर आ गया एक्स की power four plus forty nine plus fourteen x square is the answer. Let's do last part now. Last part है हमारा five upon six a square plus two, five upon six a square plus two. तो देखिए सेम वैल्यूज दोनों ब्रैकेट में, five upon six a square plus two, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, five upon six a square plus two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब ये कौन सा फॉर्मूला बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बन गया, तो हमने ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा देंगे, जो कितना होता है a square plus b square plus two a b. अब ए की जगह हम क्या लिखेंगे, ए की जगह लिखेंगे five upon six a square और बी की जगह हम लिखेंगे टू। तो हमारा कितना आ जाएगा a square, that means five upon six a square का होल स्क्वायर और बी की जगह टू, तो टू का होल स्क्वायर प्लस टू, ए की जगह five upon six a square और बी की जगह टू, तो ये कितना आ जाएगा, देखिए five upon six a square का होल स्क्वायर का मतलब है फाइव अपॉन सिक्स की भी दो बार मल्टीप्लाई और ए स्क्वायर की भी दो बार मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ जाएगा, देखिए ऊपर की ऊपर मल्टीप्लाई, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी सिक्स और a square a into a square is a की पावर फोर, क्योंकि मल्टीप्लाई में पावर्स क्या हो जाती हैं, ऐड हो जाती हैं जब सेम बेस होता है। तो हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, twenty five upon thirty six a की पावर फोर। अब देखिए टू का स्क्वायर हमें पता है टू टू ज़ा फोर होता है, सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं जिसका भी स्क्वायर होता है, तो फोर लिख दिया प्लस।
अब देखिए ऊपर की ऊपर मल्टीप्लाई, टू फाइव ज़ा टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, या तो ऐसे मल्टीप्लाई करके अपॉन सिक्स कर लीजिए और बाद में काट दीजिएगा, या आप देखेंगे ये दो नंबर्स ऊपर नीचे कैंसिल हो रहे हैं, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो हम अब क्या लिख सकते हैं कैंसिल करके, फाइव टू ज़ा टेन, ऊपर की ऊपर मल्टीप्लाई कर ली अपॉन थ्री और ए स्क्वायर। तो हमारा आंसर कितना आ गया, twenty five upon thirty six A की power four plus four plus ten upon three A square is the answer. Let's do next question now.